हेलो फ्रेंड्स, Geeta's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। कैसे हो आप सब? आज हम सिर्फ तीन चीज़ों से नारियल के लड्डू बनाएंगे और ये बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। तो शुरू करते हैं फिर हम। ये कच्चे दो नारियल लिए हैं, फोड़कर मैंने इसका सारा पानी निकाल लिया है और छान कर आप पी सकते हैं। और नारियल को मैंने इस तरीके से बड़े-बड़े पीस में काट लिया है। अब हम नारियल को इस तरीके से छील लेंगे। आपको छिलनी या चाकू जिससे भी आता हो उस तरीके से आप छील सकते हैं। तो ऐसे हमें पहले नारियल को छील लेना है। सारे छिलके मैंने निकाल लिए हैं और नारियल भी हमारे अच्छी तरीके से पूरे छिल चुके हैं। अब हम इसे बारीक बारीक काट लेंगे धोकर एक बार। तो हमें ऐसे बारीक बारीक काट लेना है। सारे नारियल को मैंने इस तरीके से धोकर बारीक बारीक काट लिया है और मिक्सर जार में डालकर बंद चालू बंद चालू करके पीस लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, नारियल का बुरादा हमारा पीस चुका है और इस समय हमें चेक कर लेना है कि बरोबर पिसा है कि नहीं। अब हम कढ़ाई में एक चम्मच घी डालकर घी गर्म होने पर इस बुरादे को डाल देंगे। अभी ये कच्चा है फ्रेंड्स, तो हमें इसको पकाना है। तो स्लो आंच में हम धीमी आंच में इसे पकाएंगे। बस इस तरीके से हमें चलाते हुए इसे पकाना है। अभी ये कच्चा है, जैसे जैसे ये सिकता जाएगा ऐसे हमें पकाना है। तो इस तरीके से हम इसे स्लो आंच में पका लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी ये बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है। बुरादा नारियल का सिक चुका है, अच्छी तरीके से ये दाने दाने दिखने लगा है। तो ये अच्छी तरीके से पक चुका है। तो अभी इसे हम ठंडा होने रख देंगे और इसे हम दो तीन महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं फ्रेंड्स। ये हमारा नारियल का बुरादा तैयार है फ्रेंड्स। तो आप ये पहले से भी तैयारी करके रख सकते हैं। तो आज हम दो कटोरी नारियल के बुरादे से लड्डू बनाएंगे। तो हम ऐसे नाप कर दो कटोरी ले लेंगे बुरादा नारियल का। कढ़ाई गरम हो चुकी है फ्रेंड्स। तो जिस कटोरी से हमने नारियल का बुरादा लिए थे उसी नाप से हम मलाई वाला दूध दो कटोरी लेंगे। और इसे हम मीडियम आंच में लगातार चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि ये एक कटोरी ना हो जाए। तो ये एक कटोरी तक पक चुका है फ्रेंड्स। तो इसमें हम पौन कटोरी शक्कर डाल देंगे और शक्कर को हम दूध में पका लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, शक्कर भी अच्छी तरीके से घुल चुकी है। तो अब इसमें हम आधा चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे। इससे लड्डू में बहुत अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। अब इसमें हम नारियल का बुरादा डाल देंगे।
देखिए फ्रेंड्स, नारियल का बुरादा हमारा कितना अच्छा घर में ही तैयार हो जाता है तो हमें बाहर से लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। इस तरीके से हम पहले से तैयारी करके रखें तो। तो स्लो आंच में बस इसे हम लगातार ऐसे ही पकाते जाएंगे जब तक कि ये अच्छी तरीके से दूध सूख ना जाए। तो अच्छी तरीके से हमें इस तरीके से चलाते हुए पकाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, नारियल हमारा अच्छी तरीके से पक चुका है। दूध और शक्कर की चाशनी भी अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है। यह भी आटे जैसा दिखने लगा है। तो हम गैस बंद कर देंगे और इसे हम हल्का ठंडा होने देंगे। यह भी हल्का गर्म है तो फटाफट हम लड्डू बना लेते हैं फ्रेंड्स। तो इस तरीके से हमें हल्के हाथ से थोड़ा-थोड़ा लेना है और गोल-गोल करना है, हथेली में रख के इस तरीके से हमें बना लेना है, हल्के हाथों से गोल गोल करके। तो सिर्फ तीन चीज़ों से फ्रेंड्स हम नारियल के लड्डू घर में ही कितने अच्छे बना लेंगे फ्रेंड्स। और ये हम नारियल के बुरादे में इसे इस तरीके से कोट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छा हमारा नारियल का लड्डू बन गया है और दिखने में भी कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स हम सारे लड्डू बना लेंगे। मैं आपको एक और बताती हूँ। तो फ्रेंड्स, इस रक्षाबंधन में अगर आप सोच रहे हैं कि क्या बनाएं हम मीठा भाई की आने की खुशी में, तो आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। और ये फटाफट बन जाते हैं। अगर आप पहले से नारियल का बुरादा बना के रखें या मार्केट से रेडीमेड ला के भी आप दस मिनट में ये लड्डू तैयार कर सकते हैं। तो वापस हम लड्डू को उस तरीके से कोट करके बना लेंगे।